Hello Friends Welcome back to my channel में नहीं नहीं क्रिशना और आज में लेकर आपके आपके लिए बहुत यूनीक और बढ़िया कैमरा और इसको मैं यह बॉल कैमरा कहते हैं इसको कुछ मेगनेट कैमरा कहते हैं कुछ इसको राउंड गोल कैमरा कहते हैं कुछ इसको बैटरी विदाउट बैटरी कैमरा कहते हैं जो भी आप इसको कहना चाहें कह सकते हैं बागी कुछ A9 भी कहते हैं इसको तो जिस भी नाम से आप इसको जानते हो यह सेम एक ही होता है ठीक है बट इसकी एप्लिकेशन अलग लगोती है जो लोकल और मार्केट में ल अप्लिकेशन जो है अच्छी हो ठीक है मार्केट में बहुत सारे लोकल पीस भी एवेलेबल है तो इस चीज़ का हमें जरूर ध्यान रखना है कि हमें ओरिजिनल लेना वी 380 अप्लिकेशन पर जो वर्क करें जैसे कि आप देख पारें स्क्रीन के उपर और इसको पूरा न दीक से किसी भी कोने से और अगर अगर आप इसके नियर देखना चाते हैं मैं अलब 10 से 15 मिटर के दारे में तो पिर आपको कोई भी चीज़ की जरूत नहीं है नहीं रौटर नहीं इंटरनेट कोई भी चीज जरू है डारेक्ट इसका कनेक्ट करो वाई-फै से और अपने चला लो तो यह देखिए इसके साथ यह आती है और इसनल वाला लेंगे तो आपको साथ इसकी सारी शाइट और यह पूरा मेंगे पूरा चिपक जाता है कहीं पर भी ज़े पीछे मेंगे लगी होती है और इसके अंदर एक बैटरी भी लगे होती है बट इसकी बैटरी का एक चीज शार ध्यान रखें बाय करने से पहले बट इसके अंदर एक अच्छा फिचर यह है कि आप इसको डरेक्ट पावर बेंक से डायक्ट आप इसको इलेक्टिसिटी से चला सकते हैं प्लस मैंने इसके अंदर एक वीडियो और बनाई है जो उपर आया इकन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं उसमें आप इसको जो है बैटरी का बैक अप भी बढ़ा सकते हैं तो देखिए इसको ओन वाला बटन है नया कैमरा बन जाएगा पहले कभी किसी ने इसको इसको अपने फॉन से कनैक कर रखा हो तो वो भी कोई दिक्कत नहीं आने की है क्योंकि ये रिसेट हो चुका है और ये देखिए जब ये ओन होता है तो इसकी इंफरेड लाइट जल जाती है बट ये हमें नहीं दिखती है इतना जितना ये कैमरे को दिखती है तो आपको ये जो दिख रही होंगी बैंगनी कलर की रेज आती होई तो ये क्योंकि हमारे कैमरे मुबाइल कैमरे से मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इसमें क्वालिटी होती है कि वो इंफरेड लाइट पकड़ लेता है ठीक है तो ये वो ही दिखा रहा है बाकी हम नॉर्मल आइस से देखेंगे अपनी आखों से देखेंगे तो ये चीज नहीं दिखने की हमें ठीक है तो हमें अब इसके अंदर सबसे पहले क्या करना है हमें इसके अंदर आपको चार्जर लगा के चार्ज कर लेना है है सबसे पहले काम तो चार्ज आ रही है चार्ज कर लेना इसको क्योंकि डिश्चार्ज हो के आते हैं पीछे से यह चार्ज नहीं होते बिलकुल भी ठीक है तो इसको आप चार्ज कर लें चार्ज करने के बाद इसमें memory card लगा लें और memory card इसके अंदर आप 64 GB तक इसके अंदर memory card लगा सकते हैं और जो भी market में कहते हैं ना ग्यार 128 GB तक का memory card लग जाता है वो इसके अंदर जूट बोलते हैं कोई 128 GB का memory card यह support नहीं करता है ठीक है इस जीज का हमें जरूर ध्यान रखना है कि market में क्या fake मिल रहा है और क्या original मिल रहा है इस चीज का जरूर ध्यान रखना है और कोई भी camera किसी भी परकार का कोई भी IP camera spy camera आपको buy करना हो तो आप मेरे से direct contact कर सकते हैं उपर मैंने अपना number दिया हुआ है उस पर direct contact करके आप अपना product अपने घर पर home delivery cash on delivery भी मेरे पास available है आप मंगा सकते हैं अपने घर पर और यह देखिए memory card इस तरीके से इसके अंदर लगाना है ठीक है यह चीज आपको ज़रूर ध्यान रखनी है और इसमें थोड़ा सा press करेंगे ना click करेंगे अब आज आईगी इसके अंदर click की ठीक है उसका मतलब है कि यह लग चुगा है और अगर आपके जैसे nails बढ़े नाव में ही तरह तो आप किसी चीज की मदद से इसको click करके भार निकाल सकते हैं और इसी तरीके से click करके आप इसके अंदर भी इसको लगा सकते हैं तो देखिए इस तरीके से आप इसको लगा सकते है बड़ा इजी है और जो भी friends मेरे connect करना सिखाऊंगा और बिल्कुल आपको ध्यान से right hand side पे देखना है अभी mobile आने वाला है एक छोटा सा इसके side में screen के उपर उसमें जैसे जैसे मैं बताऊंगा वो वो follow करना है आपको और ये आपके phone के साथ live connect हो जाएगा मैं internet से connect करना भी सिखाऊंगा इसके अंदर तो मैंने v380 application को pro भी कर सकते हैं और normal वाली भी कर सकते हैं मैं pro ही करके दिखाऊंगा आपको और इसको install कर लेना है सेम कुछ भी नहीं है बहुत easy steps है आप बस live जो जो मैं करता रह रहा हूं करता जा रहा हूं वह वह आप करते रहिए और कुछ भी नहीं करना आपको अलग इसस जो मैं करता मतलब आप एक तरह से वीडियो मेरी साइड में रखती जिए और जैसे-जैसे मैं कर रहा हूं वैसे वैसे फॉलो करने आपको step और कुछ भी नहीं करना या pause करकर के आप वीडियो को पूरा देख सकते हैं और पूरा इसको connect कर सकते हैं और इस जो infrared light जो दिखनी हैं आपको left hand side पे यह मैंने video बार बार recap पे चला रखी है तो इस पर ध्यान इतना ना दे जो मैं mobile पे चला रहा हूं इस पे ही आपको ध्यान देना है तो देखिए v3 application pro जो है यह download हो चोग है इसमें read and agree कर देना है हमें allow कर देना जो भी चीज मांगेगा उसको allow कर देना है क application और यहां से इसको scroll left करेंगे तो अफिट्राइन आउ पे क्लिक कर देंगे तो ऐसी screen आ जाएगी इसकी main home page आ जाएगा और home page पे जाने के बाद आपको पर प्लस का sign आएगा वो sorry registration registration का sign आएगा registration पे क्लिक कर देना है registration पे क्लिक करने के बाद आपको अपनी email id डालनी है पे जाएगा उसमें register का option आएगा उसके बाद यह page आ जाएगा उसके बाद यह देखे मेरी already registered है तो मेरे को कुछ नहीं करना है मेरे को login पे क्लिक करना है और अपनी email id और password डाल देना है और यहां पे ok कर देना है login करते ही देखिए आपके सामने इस तरीके का page show हो जाएगा और यह अभी device सारी offline है यह मैंने पहले की devices इसमें install कर रखी दी तो वह बले devices के अंदर आ रखी है तो अभी छोड़ो इनको कुछ नहीं करते हैं अब इसको हम सबसे पहले अपनी नई जो device आई है इसको connect करते हैं तो इसके अंदर क्या करना है हमें सबसे पहले wifi में जाना है मैं आपको जो भी दिखाता हूं इसके अंदर real दिखाता हूं ठीक है तो आप यह क्योंकि मैं बीच में skip बगरा नहीं करता हूं क्योंकि दिक्कत आजाती लोगों को तो MV करके देखे इसका wifi शो कर जाएगा वहाँ पर आपको इसको क्लिक करेंगे तो automatically यह connect हो जाएगा connect हो करने के बाद आपको क्या करना है दूसरे कोई भी वाइफाई हो जिससे आपका automatically connect हो जाता हो इंटरनेट तो उसको हमें auto disconnect कर देना और keep पे क्लिक कर देना यह पूछेगा आपका mobile तभी क्लिक करना है अदरवाज इसका कोई option नहीं है उसके बाद उसको scroll down करेंगे उपर से नीचे को उंगली फेरेंगे तो यह land online शो करने लग जाएगा जिसको मैं आपको password बुचेगा ठीक है और यह password मैंने आपको कहा था कि अगर आप इसको reset नह से पहले बताया था क्योंकि कई लोगों मैं आपको यह से लिए दिखा रहा हूं करके क्योंकि कई लोगों की प्रोब्लम बहुत कि आती है कि वह password पूशन लग जाता और जबकि password उनको यह पता नहीं होता तो उसको क्या करना पड़ेगा अपने mode वाले बटन पे क्लिक करना लग जाएगा और दूसरी बात इसका इसमें कोई भी password नहीं पूचेगा आप से फिर password बनाने के लिए पूचेगा बस password नहीं पूचेगा तो देखिए मैंने इसको reset कर दिया है और अब यह देखिए online show करने लग गया है और अब यह देखिए set password पूच रहा है मतलब उस time क् पूचरा password बनाओ तो इसमें आपको password बनाना जो नीचे दो option है यहां पर admin 123 करना है और यहां पर 123 मतलब यह password डालना आप कुछ भी डाल सकते हैं इसमें special character मत डालना इसमें normal alphabatic and numeric मतलब कि कुछ English के word और कुछ गिंती डालनी आपको password के अंदर तो यह देखिए यहां पर यह show करने लग किया है camera यह देखिए और इसके अंदर सबसे खासेत बात यह है v3 application में कि इसमें night vision mode automatically on हो जाता है मतलब आपको उसको लगा कि अंधेरा है यहां पर तो वहां पर automatically on हो जाएगा और क्या कहते हैं दिन के उजाले में अपने आपी color बदलेगा जैसे कि आप दे है क्योंकि उसमें automatically night vision mode on नहीं होता तो यह चीज आप जरूर ध्यान रखे जब आप खरीदें इसको तो और मेरे से खरीदने के लिए तो आप मेरे को contact करी सकते है description box में मैंने अपना number डाल रखा है बाकि जब पहले इस screen के ओपर जाएंगे तो वहां पर भी मैंने अपना number तो यह देखिए इस तरीके के इसका वियू है काफी अच्छी quality है ऐसा नहीं है कि quality बेकार है बहुत अच्छी quality आपको देगा full HD है मिलेगा बाकी inverse का जैसे आपके से उल्टा लग जाता है कैमरा तो इसको inverse कर सकते हैं इसको सीधा करने के लिए ठीक है और इसके अंदर और बहुत सारे चोटे-चोटे functions हैं जैसे आप इसको बढ़ा कर सकते हैं HD कर सकते हैं snap क्लिक कर सकते हैं इसकी photo photo click कर नहीं हो तो snap shot पर क्लिक करना है इसको pause भी कर सकते हैं उस प्लस पर pause button पर क्लिक करके बाकी यह बीच वाला बटन दमाएंगे तो 4-5 camera भी एक साथ इसमें चला सकते हैं एक फोन पर चला सकते हैं ठीक है जादे भी चला सकते हैं तो इस्नैप सोट पर क्लिक करेंगे तो snap shot हो जाएगे recording पर क्लिक करेंगे तो रिकोर्ड कर रहा है अब मुबाइल से भी रिकोर्ड कर सकते हैं बाकी memory card में तो without Wi-Fi हां बहुत लोगा सवाल होता है मैं बता सब चीज देख सकते हैं अभी तो इसके अंदर मैंने डाला हुआ बाकी इसके अंदर SD card का सारा replay का option पे क्लिक करके ना replay जो है replay लिखा हुआ ठाड ऑप्शन यह सबसे बैस्ट फॉंक्शन है वी 3 application का मुझे जो लगता है कहीं भी बैट के दूर बैट के आप सकते हैं बाकी कि इस को उपने कर सकते हैं किसी को चेर करना ओतो इसकीиков करो बहुत अङ्मेल इट डालके उसको शेयर करेंगे तो वह लोगिन करेंगे फॉर पहुझ जाएंगा और वह अपना लॉगिन आइडी कर सकते हैं बाकी लोगिन आइडी पासवर्ट जो मीन हुंपे पर किसी को भी शेर करते ना पॉब भी इसको फिर चला पाएगा ठीक है तो यह दिए हना रखना है बाकि देखिए आप जो उपर जो जब वाइफाइ पर जाते हैं वहां पर एक एम भी करके आता है तो उसके करते तो ऊ-टो जाता है तो हाँ पर अगर पासवर्ट जालना तो और जब आप इसमें कार्ट डाल दे तो उसमें जो उपर वाला बटन है ना कंट्यूनेस रिकोडिंग ये बहुत लोगों को दिक्कत आती तो उस पर किलिक कर दे तभी वो कंट्यूनेस रिकोडिंग मेमरी कार्ड में करेगा ठीक है तो इस चीज़ को जरूर ध्यान लखना है जब आप इसको मेमरी कार्ड डाले तो एप्लिकेशन पर जरूर जाए और उसमें जाने के बाद आप इसको कंट्यूनेस कर दें बाकि ये कोई option पर आपको क्लिक नहीं करना है ना ही इसका कोई काम है अपका इसमें ठीक है तो ये पूरा इसका प्रोसेस है अब मैं इसको न पर पहला option पर किलिक करना है पहला option के बाद तीन options आजाते हैं hot spot connection, wifi smart link connection तो ये देखिए पहला option पर क्लिक करेंगे और कैमरे को wifi से connect करना है mobile के wifi से दिखन देखना और इस पर MV करके देखिए हां पर शो कर गया इस पर क्लिक कर देना है अब ये नियर अरश्ट वाइफ़ा है जो भी camera के hot spot है या wifi router है या कोई भी या उसका white spot है हम पर सलेक्ट कर जाएगा सर्च कर तो उसको आप किलिक कर दीजिए यहां पर ठीक है और उसका password डाल देना है hot spot किसका hot spot का wifi router का या किसी का भी वो शो कर जाएगा यहां पर ठीक है पहले camera आप पर किलिक करना है camera पर फिर उसके बाद जो भी आपका camera सेलेक्ट करना चारहे होटी स्पोर्ट सेलेक्ट करना चार अब इसके अंदर देखिए अपने आप वो camera अब connect हो जाएगा ठीक है उपर से वो हट चुका है अब वो wifi में कभी शो नहीं करेगा camera वो अब online net से ही चलेगा मतलब अब वो direct नहीं चला सकते आप आप उसको net के through ही चला सकते हैं तो यहां देखिए उपर मैंने net on कर दिया ह है और आप एक काम करिएगा जब भी भी configuration करते हैं इसकी उसके बाद आप इसके application वहटा के दुबारा से open करें क्यूंकि application एक बड़ी दुबारा से open करेंगा तो refresh automatically application हो जाएगी जो और आपकी wifi देखिए जैसे मैंने कार्ट दिया हटा दिया सब कुछ आप दुबारा से वी देखिए देखिए कोई wifi से किसी से connect नहीं कर रहा है और यह direct internet मोबाइल का चलाया और यह direct internet से अब यह चल रहा है ठीक है तो यह आप देख सकते हैं लाइव दिखा दिया है आपको connect करके internet से और यह बहुत ही अच्छे तरीके से work करता है बड़ डिपेंड करता है कि आपके मोबाइल के network कैसे आ रहे हो जैसे कि मेरे office में बहुत ही कम network आते हैं तो इस वेसे बहुत ही कम network में work करता है यह पूरा मेरा office है ठीक है और कोई भी camera आपको buy करना हो किसी भी तरीके का तो आप मेरे को direct contact कर सकते हैं मुझे खरीदना हो मैं यही same product आपको दूंगा cash on delivery भी available है ठीक है बट 200 रुपे advance होते हैं बाकी cash on delivery होता है तो मेरा यह process होता है बाकी अगर order करने के लिए नाम address phone number यह तीन चीजे भेजनी होती है इसके लावा कुछ भी नहीं देना होता आपको यह तीन चीजे आप मुझे WhatsApp पे share कर सकते हैं अगर आपको यह buy करना है ठीक है तो दे सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी और दोस्तों के साथ share करें तो thank you friends have a nice day bye bye take care